दरिया-दरिया, और जो बूंद बूंद दरिया-दरिया आता है उसके सामने आ जाता है यहाँ। मेरे लिए बोल रहे हो थैंक यू सो मच, मैं तो बोला अरे मेरे को पढ़ाने के दौरान भूख नहीं लगती, हाँ ना ना ना, मतलब ही नहीं भूख लग जाए। चलो चलो, है ना। अब इसके बारे में आगे बढ़ते आगे बढ़ते चले गए ना। अब आगे बढ़ते हैं तो लॉन्ग एगो की कहानी के साथ एवरी ड्रॉप काउंट में जो आता है वो बूंद बूंद दरिया-दरिया में जब जाओगे तो बूंद बूंद दरिया-दरिया में बेटा एक है गढ़ सी सर, तो क्या है गढ़ सी सर। तो गढ़ सी सर जो है एक आर्टिफिशियल लेक है, जैसलमेर की है, किंग जो है वहां के हैं तो है गढ़सी है, जो Jaisalmer got in mid 650 year ago with the help of people. मतलब यहाँ पर सर मीन्स क्या होता है, सरोवर और सर होता है, उसका मीन क्या होता है, लेक होता है। This lake is total 9 lake. इसका मतलब गढ़सीसर जो है जैसलमेर की एक क्या आर्टिफिशियल झील है, जो क्या है जैसलमेर में है, जो 650 साल पहले बनी थी। और जो सर का मतलब होता है, याद रखना, जो सर सरोवर तुम देखते हो ना, उसका मतलब क्या होता है, झील। और इस झील में कुल मिलाकर कितनी झीलें हैं, नो, स्क्रीनशॉट ले लो फिर आगे काम आएगी। अब इसके बाद जो होगा गढ़सीसर में आर्टिफिशियल झील भी पता चल गई कहां पर है, जैसलमेर में भी है। किंग किसने, जो राजा था उसका नाम क्या था, वहां का जो राजा जिसने वो करी थी, राजा गढ़सी ने बनाई थी, है ना। उसके में क्या आती है, नौ झीलें। अब उसके बाद एक शब्द आता है अलबुरूनी। आपसे क्लास नंबर पांच का एक चैप्टर इसी में आ जाएगा अलबुरूनी। तो जब अलबुरूनी के बारे में बात करेंगे, है ना, गढ़सी राजा ने बनवाई थी। अलबुरूनी जो है एक हमारा क्या, अलबुरूनी क्या है, एक भाई वो था क्या यात्री था, और जो यात्री था वो कहां से आया था, उज्बेकिस्तान से आया था। कहां से आया था, उज्बेकिस्तान उज्बेकिस्तान से आया था। और उसने क्या किया भाई, उसने क्या है ये लेक देखी थी, और उसके बाद उसने लोगों के बारे में बताया कि भाई वहां जाके उज्बेकिस्तान में कि देखो जी यहाँ पर जो है ना आ, लोग ना वहां पर कैसे बनाते हैं तालाब, कैसे भाई वो क्या करते हैं, उल्लेख करा विशाल चट्टानों के बारे में, झील के चारों ओर जो चबूतरे हैं उठे उठे जो प्लेटफॉर्म टाइप चबूतरा जो होता है ना घर के आगे बाहर निकल के वो बना होता है, उस पर बना देते हैं, उसमें कैसे लोहे का काम आता है, लोहे की छड़े कैसे जुड़ी। बट आपसे जब सवाल पूछा जाएगा तो अलबुरूनी कहां से आया था, तो याद रखना वो कहां से आया था, उज्बेकिस्तान से, इस बात को हमेशा। अब उसके बाद कहता है between the chabutras there are row of long staircase going up and down. देखो ये रहा, तो ये जो इस तरीके से चबूतरा जो बना दिए थे ना, इस तरीके से देखो कैसे कैसे बनाते थे, ऊपर नीचे यहाँ पानी, इस तरह से चबूतरा। ये ज्यादातर आपको कहां पर देखने को मिलेंगे, राजस्थान में देखने को मिलेंगे, और राजस्थान में देखने को ज्यादा ही मिलते हैं भाई। तो यहाँ पर लोग क्या करते हैं, ऊपर नीचे आने जाने के लिए इन सीढ़ियों की क्या लेते हैं, मदद लेते हैं। बेटा adhyayan mantra का टेलीग्राम adhyayan mantra के टेलीग्राम से और सीडीपी बाय रोहित सर के नाम से है, ठीक है। चलो यहाँ पर उसके बाद आपके सामने क्या आता है, instead of drawing the water up in the hole the people could go down step and reach the water, that's why They are called क्या है, स्टेप वेल्स। तो इसका मतलब लोग कुएं से पानी खींचने के बजाय सीढ़ियों से उतरकर पानी तक पहुंचते हैं, इसलिए इनको क्या बोला जाता है, बावली भी बोला जाए, स्टेप बॉल बोला जाए, या तो याद रखना स्टेप बॉल्स होगा या फिर क्या होगा, बावली। क्या बोला जाता है, तो आपसे पूछा जाता है कि बावली किसको बोला जाएगा, तो बावली इन्हीं को बोला जाता है। क्या बोला जाता है, बावली इन्हीं को। और जो तरुण भारत संघ है जो पुरानी झीलों और जोड़ों के पुनर्निर्माण के साथ बनाए रखने के लिए जुड़ा, तो आपसे सवाल क्या पूछा जाए, हाँ इनको क्या बोला जाता है, बावली बोला जाता है। और बेटा इसी बात में याद रख, इनके कंस्ट्रक्शन को सही करने के लिए एक जो संघ है उसका नाम क्या है, तरुण भारत संघ। क्या होता है, तरुण भारत संघ। तो तरुण भारत संघ में इसके साथ आता है। अब इसके बाद जब आता है तरुण भारत संघ पूरा पढ़ने के बाद फिर आपके सामने एक चैप्टर आ जाता है जिसका नाम आ जाता है।